जय हिंद। आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वाले हैं यहाँ पर प्री बोर्ड परीक्षा 2023 के चित्रकला के पेपर के बारे में। इसको हल करके भी बताऊंगा और ये आपके Board Exam की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखो आपके Board Exam में भी इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अच्छी तरीके से वीडियो को देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर लिखा है तीन घंटा पंद्रह मिनट टाइम होगा, उसके बाद में सत्तर नंबर का पूर्णांक होगा। और यहाँ पर लिखा है निर्देश, ये आपको अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। इसमें ये आपको बताता है कि आपको क्या करना है और क्या नहीं। तो यहाँ पर लिखा है प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षा परीक्षार्थियों को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित होते हैं। उसके बाद में लिखा है यह प्रश्न पत्र यहाँ पर अ और बा और सा तीन खंडों में विभक्त होगा। तीनों में से खंडों को हल करना अनिवार्य है, तीनों खंड करने आपको अनिवार्य हैं। तो यहाँ पर खंड आ है, इसको सबसे पहले हल करना है। उसके बाद में खंड यहाँ पर बा है, उसको हल करना है और सा खंड करना है। तो यहाँ पर क्या है, बहुविकल्पीय क्वेश्चन है और ये आपको 20 नंबर के पूछे जाएंगे जो आपको ओ एम आर शीट में भरना होगा। मैंने इस पर वीडियो बना दिया है तो विजिट करके चैनल पर देख सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और आपको देखो इसमें क्या पूछा जाएगा, आलेखन कला करो या फिर प्राविधिक कला करो, इनमें से दोनों में से एक ही करना है, चाहे आलेखन कला करो या फिर प्राविधिक कला, तो इनमें से एक ही करना है। और ये 20 नंबर के अलग अलग पूछे जाएंगे, तो अथवा करके दो आते हैं, दोनों में से चाहे जो करो। तो देखो आलेखन सबसे सरल होती है तो यही करना है। इनमें से बहुत सारे मैंने वीडियो बना दिए हैं इस पर, तो उसको भी देख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन कौन सा है, और ये आपके Board Exam की दृष्टि से ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सारे क्वेश्चन। तो यहाँ पर पहला है, मुख्य रंग कितने होते हैं, तीन होते हैं कि दो होते हैं कि पाँच होते हैं कि यहाँ पर सात होते हैं। तो जो मुख्य रंग होते हैं ये तीन ही होते हैं। कौन कौन से, यहाँ पर नीला, पीला और यहाँ पर लाल, ये कितने तीन ही मुख्य रंग होते हैं। उसके बाद में अगला अगला है यहाँ पर तटस्थ रंग कौन से होते हैं, सफ़ेद काला होता है कि नीला हरा होता है कि यहाँ पर लाल पीला होता है कि हरा पीला होता है। तो यहाँ पर तटस्थ रंग कौन से होते हैं, तो देखिए यहाँ पर सफ़ेद और काला तटस्थ रंग होते हैं। ए वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है इनमें से शीतल रंग कौन सा है, हरा होगा कि लाल होगा कि नारंगी होगा कि पीला होगा, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो ये देखिए हरा होता है। जो शीतल रंग कौन सा होता है, तो ये हरा होता है। अगला है ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं, और ये आपके Board Exam की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप लोग आलेखन ही तैयार कर लेना, ये सबसे सरल होती है। बाकी जो प्राविधिक कला होती है वो थोड़ी सी कठिन होती है, तो आप लोग यही तैयार करके जाना ये, क्योंकि 20 नंबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी होते हैं। मैंने इस पर वीडियो बना दी है, दो तीन वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड कर दिए हैं 20 नंबर के, जो आपके आलेखन ही आलेखन के सारे क्वेश्चन मैं आप लोगों को बताया है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हरा हो जाएगा। उसके बाद में ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं, आठ होते हैं कि सात कि छः कि पाँच। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ओस्टवाल्ड रंग में कितने यहाँ पर रंग होते हैं, तो यहाँ पर आठ होते हैं। प्रिज्म में कुल कितने रंग होते हैं, तो दो होते कि चार होते कि यहाँ पर छः होते कि सात।
जो प्रिज्म होता है इसमें सात रंग होते हैं और इसको हम क्या बोलते हैं, विबिग्योर बोलते हैं। इसकी फुल फॉर्म मतलब इसका शॉर्टकट नाम क्या है, विबिग्योर। सात इसमें होते हैं रंग। जो प्रिज्म होता है इसमें कुल कितने रंग होते हैं, सात होते हैं। अगला यहाँ पर प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन से होते हैं? प्राथमिक या फिर मुख्य रंग बात एक ही होती है। तो यहाँ पर हरा, आसमानी, पीला होगा कि काला, सफ़ेद, भूरा होगा कि लाल, पीला, नीला होगा कि नारंगी, धानी, आसमानी होगा। जो प्राथमिक रंग या फिर मुख्य रंग तो देखो तीन होते हैं। यहाँ पर मैंने एक पहले बताया कौन कौन से होते हैं। देखो लाल होता है, नीला होता है और पीला होता है। यही तीन मुख्य रंग होते हैं या फिर प्राथमिक रंग भी यही कहे जाते हैं। अगला है यहाँ पर अजंता की गुफाओं की पेंटिंग किस काल की है? मुगल काल की, बौद्धिक काल की, यहाँ पर जैन काल की कि गुप्त काल की? तो इसका राइट आंसर बी वाला हो जाएगा। ये बौद्धिक काल से आ रही हैं, जो अजंता की गुफाओं की जो पेंटिंग है ये बुद्ध काल से हैं। तो इसका राइट आंसर बी वाला हो जाएगा। बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है अभी और सारी चीज़ें बताने वाले हैं कि इसकी कैसे तैयारी करना है कि जिसमें इसके सत्तर में सत्तर नंबर बिल्कुल पक्का हो जाएंगे, क्योंकि यह एक ऐसा विषय है जो आपके परसेंटेज को बढ़ाएगा। बहुत ही कम समय में बहुत ही अच्छे मार्क आप लोगों के आएंगे। तो वीडियो को पूरा देखना, ये आपके Board Exam की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे क्वेश्चन आपके Board Exam में भी पूछे जाएंगे, तो वीडियो को पूरा देखना। अगला यहाँ पर कला शब्द की, यहाँ पर कला शब्द किस भाषा से संबंधित है? संस्कृत से कि हिंदी से कि अंग्रेजी से कि मराठी से? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जो कला शब्द किस भाषा से संबंधित है, तो ये संस्कृत भाषा से संबंधित है। ए वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है यहाँ पर उत्तर प्रदेश में ललित कला अकादमी कहाँ स्थित है? अकेडमी या फिर अकादमी कहाँ स्थित है? लखनऊ में, कानपुर में कि इलाहाबाद में कि वाराणसी में? तो इसका राइट आंसर जो उत्तर प्रदेश में ललित कला अकादमी कहाँ, अकेडमी कहाँ स्थित है, तो ये लखनऊ में स्थित है। ए वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में अगला यहाँ पर सूर्य की रश्मियों में कितने रंग पाए जाते हैं? बारह की सात की अट्ठारह की नौ। ये भी इसमें देखो सात ही रंग पाए जाते हैं। वही सात रंग विबिग्योर जो मैंने आप लोगों को अभी बताया है, सात ही रंग पाए जाते हैं, चाहे सूर्य का प्रकाश हो या प्रिज्म में हो या इंद्रधनुष में, सभी में सात ही रंग पाए जाते हैं। तो यहाँ पर दस क्वेश्चन ये हो गए। उसके बाद में ग्यारहवां है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या है? ऊँट की खाल पर चित्रकारी राजस्थान के किस जिले की विशेषता है? बीकानेर, बूंदी की, किशनगढ़ की, नाथ द्वारा। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? जो ऊँट की खाल पर चित्रकारी राजस्थान के किस जिले में की विशेषता है? तो देखिए यहाँ पर बीकानेर की है। कहाँ की है? बीकानेर की। यहाँ पर ए वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा, ग्यारहवें का ए वाला। अगला यहाँ पर सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होगा? ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सफ़ेद रंग का विरोधी रंग कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर भूरा होगा कि बैंगनी होगा कि लाल होगा, यहाँ काला होगा कि लाल होगा? तो सफ़ेद का यहाँ पर, यहाँ पर विरोधी रंग कौन सा हो जाएगा? अपोजिट यहाँ पर काला हो जाएगा।
लाल का यहाँ पर क्या हो जाएगा, लाल का नीला हो जाएगा। तो ये क्या है, यहाँ लाल का हरा हो जाएगा। क्या होगा, लाल का हरा हो जाएगा विरोधी रंग। तो ये देखो सब अलग अलग होते हैं, तो आप लोग ये भी तैयार ही तैयार करके जाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला यहाँ पर चित्रकला किस श्रेणी में आती है, दृश्य में कि दृश्य श्रव्य में कि श्रव्य में कि इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो चित्रकला किस श्रेणी श्रेणी में आती है तो ये श्रव्य में आती है, सी वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है राजस्थानी चित्रकला में शिकार दृश्य किस शैली में अधिक हुआ है, अधिक हुआ है। तो यहाँ पर मेवाड़ में कि कोटा में, जयपुर में किशनगढ़ में। देखो जयपुर में भी हुआ है, मेवाड़ में भी हुआ है। तो देखिए इसका राइट आंसर लेकिन ये हो जाएगा यहाँ पर मेवाड़, ये आप लोग लगा देना जो हो, लेकिन ये भी माना जाता है जो कि शैली में अधिक हुआ है, तो यहाँ पर जयपुर भी, लेकिन ये इसका राइट आंसर यहाँ पर यही हो जाएगा मेवाड़। अगला है पे, किस पेंसिल से खींची गई रेखाएं सर्वाधिक हल्की होती हैं, four B, H B, two, two H की टू बी यहाँ पर। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा टू एच होती हैं, ये सबसे सर्वाधिक हल्की रेखाएं यही मानी जाती हैं पेंसिल की। अगला है यहाँ पर अजंता की गुफाओं की संख्या कितनी है, उनतीस की, तीस की, इकतीस की, अट्ठाईस। तो अजंता की गुफाओं की संख्या कितनी है, तो ए वाला हो जाएगा उनतीस है। अगला है महाभारत में कौन से चित्रकार का वर्णन है, सहदेव का, चित्रलेखा, द्रौपदी की, संजय। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा यहाँ पर सहदेव का है। किसका है, सहदेव का, क्योंकि देखो द्रौपदी है ये क्या है, पांडवों की यहाँ पर पत्नियाँ थी, पत्नी थी। उसके बाद में चित्रलेखा भी एक थी, लेकिन ये चित्रकार का बात किया गया है तो सहदेव होगा। उसके बाद में प्रारंभिक रंगों की संख्या कितनी होती, वही प्रारंभिक या प्रा, प्रा, प्राथमिक या फिर मुख्य रंग, तो तीन ही होती है। ए वाला इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला है यहाँ पर निम्न में से कौन सा गर्म रंग है, लाल यहाँ पर हरा की लाल की नीला की पीला। तो देखिए लाल भी है और पीला भी है, तो इसका राइट आंसर लेकिन लाल ही हो जाएगा। दोनों देखो यहाँ पर गर्म रंग माने जाते हैं, पीला भी होता है और लाल भी होता है। अगला है यहाँ पर निम्न में से कौन सा आकार आलेखन के यहाँ पर के लिए उपयुक्त नहीं है, मतलब आलेखन के लिए उपयुक्त नहीं है। तो क्या होगा यहाँ पर जो कोण होगा ये आलेखन के लिए उपयुक्त नहीं होता। बाकी देखो जो आयत होता है या फिर वर्ग होता है या वृत्त होते हैं ये आलेखन में ही आते हैं। आयत किसको कहते हैं, देखो यहाँ पर जो जैसे यहाँ पर देखो ये इसकी चारों भुजाएं बराबर नहीं होती, इस प्रकार से आयत बनता है। इस प्रकार से जो वर्ग बनता है इसकी चारों भुजाएं बराबर होंगी, ये भी बराबर होगी, ये भी बराबर होगी, ये भी होगी, ये भी होगी। बाकी वृत्त जो होता है वो गोल बनता है। समझ में आया? तो यहाँ पर ये जो कोण होता है ये आलेखन के लिए नहीं होता है। तो यहाँ पर ये बीस क्वेश्चन थे जो आपके Board Exam की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके Board Exam में आ सकते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। उसके बाद में प्रविधिक कला, ये आपको नहीं करना है, वही करना है, बाकी ये आपको नहीं करना है। एक करो, चाहे वो मालूम हो तो वो करो, या फिर प्रविधिक कला जो मालूम हो तो ये करो। उसके बाद में खंड बा आ जाते हैं। अब यहाँ पर अच्छी तरीके से देखना है वीडियो को, यही देखने के आपका देखो समझने का मौका है, यही जो नहीं समझ पाए तो आपके नंबर भी कट जाएंगे और आपको एक नंबर भी नहीं मिलेगा और ज़्यादा टाइम भी बर्बाद होगा। तो यहाँ पर निर्देश दिए हैं, क्या लिखा है, इस खंड से प्राकृतिक दृश्य चित्रण अथवा आलेखन अथवा प्राविधिक कला में से के हल कीजिए। अथवा का मतलब होता है चाहे आप चाहे प्राकृतिक दृश्य बनाओ, आलेखन कला करो या फिर प्राविधिक कला। तो देखिए जो प्राकृतिक दृश्य होता है ये भी थोड़ा सा कठिन होता है। तो देखो जो आलेखन होता है ये सबसे सरल माना जाता है, जो आलेखन होता है ये सबसे सरल होता है और ये बीच में होगा। इसमें क्या है, 18 सेंटीमीटर वाले व्यास वृत्त के मंदिर में के छत के मध्य के लिए एक आलेखन बनाए जो भारतीय पुष्प पत्तियों तथा कलियों पर आधारित हो। इनमें यथा स्थान की किसी पशु अथवा पक्षी की सम, समायोजन कीजिए। इसमें कम से कम तीन रंगों का प्रयोग करना है। आलेखन में निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान दीजिए, तब आपको तीस नंबर मिलेंगे। ये जो सही, सभी सही मतलब सभी चीज़ें सही होंगी, जैसे मौलिकता, उत्तम रंग संगत होगी, संयोजन भी होगा, सामान्य प्रभाव होगा, तब आपको तीस नंबर मिलेंगे। तो देखिए आप लोग ये तैयार कर लेना आलेखन। आलेखन में देखो तीन चार फूल तैयार कर लेना। बाकी ये आप लोग समझ जाना कि जो व्यास बता रहा है अट्ठारह सेंटीमीटर का, व्यास का मतलब होता है कि त्रिज्या नहीं बता रहा है, तो आपको पूरे अट्ठारह सेंटीमीटर का लेना। इतना जैसे सपोज करो कि इतना बड़ा है तो आपको देखो नौ सेंटीमीटर से खींचना है, यहाँ से आपको नौ सेंटीमीटर कर लेना और ये अट्ठारह यहाँ पर अट्ठारह सेंटीमीटर हो जाएगा। व्यास बता रहा है, व्यास का मतलब होता है पूरा, यहाँ ये त्रिज्या का मतलब होता है आधे से आपको नौ सेंटीमीटर खींचना है तब यहाँ पर हो जाएगा। तो ये आपको समझ लेना है। बाकी तीन चार फूल तैयार कर लेना है, जैसे कमल, गुलाब, उसके बाद में गेंदा, गुड़हल, बस यही आएंगे, तीस नंबर पक्के हो जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर अथवा करके प्राविधिक कला, ये आपको नहीं करना, ये कठिन होती तो आपको यही करना, आलेखन सबसे सरल होता है। उसके बाद में खंड सा होगा, इसमें चित्रण पूछा जाएगा और इस, इसमें लिखा है इस खंड के दो भाग हैं, दोनों खंड भागों को चित्रित करना अनिवार्य है। इसमें लिखा है का वाला होगा, निम्नलिखित में से किसी एक का इसमें चित्रण पेंसिल द्वारा बनाइए, नाप में पंद्रह सेंटीमीटर से कम ना हो। जो यहाँ पर कोई भी चित्र बनाना है तो आपको पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए, तभी आपको दस नंबर मिलेंगे। देखो इसमें ये मिस्टेक कर दिया गया है, जो Board Exam में शायद ये देखो इस प्रकार से भी आ सकते हैं, जो ये भी साढ़े सात नंबर का होगा और ये भी साढ़े सात नंबर का होगा। बाकी जो मैंने आप लोगों को जो यहाँ पर बताया आलेखन, ये पैंतीस नंबर का पूछा जाएगा। कितने नंबर का? पैंतीस नंबर का आ सकता है, क्योंकि जो आपके यूपी एमएसपी द्वारा वहाँ पर वेबसाइट पर मॉडल पेपर है उसमें ये पैंतीस नंबर का दिखाया गया है। क्योंकि ये प्री बोर्ड के हैं तो शायद इसी प्रकार से भी आ सकता है, लेकिन जो यूपी एमएसपी द्वारा जारी किया गया है उसमें उस तरह से मॉडल पेपर आपका जो पेपर आएगा। तो सपोज करिए यहाँ पर साढ़े सात नंबर का, साढ़े सात सात नंबर के आएंगे, तो इनमें से आपको एक ही करना है। और ये सारे चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। यहाँ पर बंद छाता भी, किताब भी, तोता भी, बैट बॉल, ये सभी तैयार कर लेना। उसके बाद में सुराही, गिलास, ये सब चाय कप, ये सारी चीज़ें तैयार कर लेना, बहुत ज़्यादा यही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में इसमें भी पंद्रह सेंटीमीटर से कम ना हो, इनमें से आपको एक करना है और खवाले में से भी आपको एक करना है, जैसे आम, उसके बाद में यहाँ पर अमरूद, ये सारी चीज़ें, सुराही, केतली, ये टोकरी, ये सारी चीज़ें तैयार कर लेना। आम दो पत्तियों से सब बहुत सरल होते हैं, बैंगन, ये सारी चीज़ें तैयार कर लेना।
यही आपके Board Exam में आते हैं। तो इसी प्रकार से आपका जो Board Exam में भी पेपर आएगा, बाकी आपके जो यहाँ पर प्री बोर्ड में इसी प्रकार से पूछा जाएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे क्वेश्चन इनमें से Board Exam की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो बहुत ही कम समय में बहुत ही अच्छे मार्क ला पाओगे। मैंने जितना बताया उतना ही आप लोग तैयार कर लेते हैं, बहुत ही अच्छे मार्क आएंगे। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और जो चैनल पर नया चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में।